Investment in securities market are subjected to market risk. Please read all the related document carefully before investing.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने चैनल trand wala tech के एक नए वीडियो के अंदर। आज की वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं Tradingview के mobile एप्लीकेशन के अंदर आप सभी लोग किसी भी चार्ट के ऊपर अपना सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस कैसे बना सकते हो, कैसे ट्रेंड लाइन खींच सकते हो, कैसे इंडिकेटर्स लगा सकते हो, सारा कुछ बिगिनर लेवल का इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। तो Tradingview अगर आप लोगों को चलाना नहीं आता है तो पूरी वीडियो को देखिएगा, आप लोग समझ जाओगे। मैं आपको बता दूं, इनका mobile एप्लीकेशन प्ले स्टोर पे अवेलेबल है एंड यहाँ पे आप लोग इसको गूगल क्रोम में भी ओपन कर सकते हो, लेकिन जो एप्लीकेशन है उसके अंदर Tradingview काफ़ी अच्छे से खुलता है, तो हम लोग इसी का यूज़ करने वाले हैं वीडियो के अंदर। तो पूरी वीडियो को देखिएगा, पसंद आए तो लाइक जरूर से करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Let's get started. तो यहाँ पे एप्लीकेशन को हमने डाउनलोड कर लिया है। अब इसको सबसे पहले करेंगे ओपन Tradingview के एप्लीकेशन को। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे ये एप्लीकेशन हो गया हमारा ओपन। एंड सबसे पहले हम यहाँ पे करेंगे लॉगिन दोस्तों। तो इसके लिए देखिए नीचे मेनू का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो साइन इन का ऑप्शन हमको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हम देख सकते हैं यहाँ पे कई सारे ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है, लेकिन हम लोग यहाँ पे अपने जीमेल की सहायता से यहाँ पे लॉगिन करेंगे। अपना कोई भी मेल यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, जिससे आप सभी लोग यहाँ पे लॉगिन हो जाओगे। अब लॉगिन करने के बाद आप लोग यहाँ पे क्लियरली देख पाओगे कि यहाँ पे निफ्टी, बैंक निफ्टी, सेंसेक्स सारे इंडिसेस आपको दिखाई देते हैं। न सिर्फ इंडियन मार्केट के स्टॉक के चार्ट आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, बल्कि यूएस के मार्केट के चार्ट भी आपको अगर आपको देखना है तो वो भी Tradingview पे अवेलेबल है। दुनिया भर के जितने भी मार्केट हैं उनके सारे स्टॉक यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, उनके चार्ट को यहाँ पे देख सकते हो। और न, न सिर्फ स्टॉक की बात करें हम, यहाँ पे क्रिप्टो करेंसी भी अवेलेबल है, जिनके आप लोग चार्ट वगैरह यहाँ पे देख सकते हो, सपोर्ट रेजिस्टेंस अपने हिसाब से बना सकते हो। तो हम बात करने वाले हैं अपने इंडियन मार्केट की, ऑब्वियस सी बात है। तो यहाँ पे एक एग्जांपल हम ले लेते हैं, चलिए निफ्टी को हम ले लेते हैं। आप इसकी बजाय देखिए यहाँ पे ऊपर सर्च करने का ऑप्शन भी है, जो भी स्टॉक आप लोग चाहें उसके ऊपर चार्ट आप लोग यहाँ पे बना सकते हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस अपना इंडिकेटर्स लगा सकते हैं, ट्रेंड लाइन बना सकते हैं। हम यहाँ पे निफ्टी को सेलेक्ट करते हैं, ठीक है। तो निफ्टी हमारा यहाँ पे खुल गया है, जैसे ही हमने क्लिक किया वैसे ही निफ्टी का चार्ट यहाँ पे देखिए खुल चुका है यहाँ पे। एंड हम देख सकते हैं यहाँ पे बार कैंडल्स के रूप में यहाँ पे देखिए हमारा जो चार्ट है वो हमको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अगर आप लोगों को कैंडलस्टिक पैटर्न नहीं चाहिए, दूसरा पैटर्न आपको देखना है तो यहाँ पे देखिए नीचे की तरफ आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे ही यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर आपको बार्स का यहाँ पे चार्ट पैटर्न देखना है तो वो देख सकते हैं। कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न तो बाय डिफॉल्ट खुला ही है। इसके अलावा अगर आप लोगों को लाइन एरिया किसी भी टाइप का यहाँ पे चार्ट देखना है तो उस हिसाब से आप लोग यहाँ पे क्लिक करके उस हिसाब से यहाँ पे चार्ट को देख सकते हैं। नीचे देखिए आप लोगों को वॉल्यूम दिखाई दे रहा है। बेसिकली वॉल्यूम का मतलब ये होता है कि कितने वॉल्यूम में कितने क्वांटिटी के साथ यहाँ पे स्टॉक के अंदर बाइंग आ रही है या फिर सेलिंग आ रही है।
जो हरे वाले हमारे कैंडल्स बने हुए हैं नीचे की तरफ, वो बता रहे हैं कि कितने वॉल्यूम के साथ यहाँ पे स्टॉक के अंदर बाइंग आई है, ठीक है। एंड जो रेड वाले यहाँ पे कैंडल्स हैं वो बता रहे हैं कि कितने वॉल्यूम के साथ यहाँ पे सेलिंग आई है हमारे पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर। तो आप लोग इस चीज़ को अच्छे से समझ लीजिएगा क्यों ये रेड एंड यहाँ पे ग्रीन बार होते हैं यहाँ पे हमारे चार्ट के नीचे। तो ये चीज़ तो आप लोग समझ गए होंगे। इसके बाद दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप लोगों को यहाँ पे ट्रेंड लाइन बनाना है तो ये बहुत ही ईजी है Tradingview के अंदर। सबसे पहला ही ऑप्शन देखिए, यहाँ पे जो पेंसिल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है आप लोगों को, इस पे आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ड्रॉ करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन खुल चुका है। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो देख पाएंगे ट्रेंड लाइन का एक ऑप्शन है। वैसे हम लोग किसी भी चार्ट को देखते हैं तो बेसिकली दो ही चीज़ें हम यहाँ पे ड्रॉ करते हैं, बड़े से बड़ा कितना भी बड़ा ट्रेडर हो, तो ट्रेंड लाइन और हॉरिजॉन्टल लाइन, ये दो लाइन हमेशा हम लोग ड्रॉ करते हैं। ट्रेंड लाइन का काम ये होता है कि बेसिकली ये बताता है कि ये हमारे चार्ट का पैटर्न किस तरफ है, डाउन ट्रेंड में पैटर्न है या फिर अप ट्रेंड में। तो चलिए ट्रेंड लाइन को मैं यहाँ पे एक उठा लेता हूँ, क्लिक कर देता हूँ एंड यहाँ पे हम लॉन्ग प्रेस करेंगे तो हमारा जो ट्रेंड लाइन है यहाँ पे बन जाएगा। तो ट्रेंड लाइन को हम लोग ड्रॉ कर देते हैं। एक बार फिर से क्लिक करना होगा, शायद क्लिक नहीं हुआ। तो यहाँ पे देखिए मैंने ट्रेंड लाइन के लिए क्लिक कर दिया है एंड यहाँ पे एक छोर को मैंने पकड़ के जो है अपना सेट कर दिया, दूसरे छोर को भी यहाँ पे सेट करना होगा। तो हमारा जो है ट्रेंड लाइन इस तरह से हम बना सकते हैं। आप लोग चाहे तो एक दो तीन जितना भी ट्रेंड लाइन यहाँ पे चाहे बना सकते हैं अपने हिसाब से। एंड ट्रेंड लाइन बन गया तो हम मैंने आपको बताया कि ट्रेंड लाइन बेसिकली ये बताता है कि हमारे चार्ट का मूवमेंट किस तरफ है, अपर डायरेक्शन में है या फिर लोअर डायरेक्शन में है, बेसिकली ये डायरेक्शन बताता है। इसके बाद मैंने आपको दूसरी चीज़ बताई हॉरिजेंटल लाइन के बारे में। हॉरिजेंटल लाइन बेसिकली आप लोगों को सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बताता है, यानी सपोर्ट का मतलब स्टॉक किस जगह पे गिर गिर के बार बार खड़ा हो जा रहा है, वहाँ पे आप सभी लोग एक लाइन लगाते हैं जिसको हम बोलते हैं सपोर्ट, क्योंकि वहाँ से स्टॉक बार बार घूम रहा है हमारा, वहाँ तक नीचे जा रहा है लेकिन फिर से वापस घूम के ऊपर आ रहा है। तो ऐसी जगह पे हम लोग यहाँ पे हॉरिजेंटल लाइन को लगाते हैं पहले, जो कि हमारा कहलाता है सपोर्ट लाइन। इसके बाद एक और हॉरिजेंटल लाइन हम लोग यहाँ पे क्रिएट करते हैं जिसको हम कहते हैं यहाँ पे, यहाँ पे हमारा रेजिस्टेंस लाइन, ठीक है। और रेजिस्टेंस लाइन क्या है, जहाँ पे स्टॉक हमारा ऊपर की तरफ जा रहा है, ऊपर की तरफ रिजेक्ट होके जहाँ से नीचे गिर रहा है उसको हम बोलते हैं हमारा दूसरा लाइन, जिसको हम कहते हैं यहाँ पे रेजिस्टेंस लाइन, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया यहाँ पे ट्रेंड लाइन, हॉरिजेंटल लाइन को कैसे हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप सभी लोग ड्रॉ कर सकते हो और अपना जो है trading सेटअप बना सकते हो कि कौन से स्टॉक के अंदर आप लोगों को कब बाइंग करनी है, कब सेलिंग करनी है, ये चीज़ें आप समझ सकते हो। इसके बाद दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है हमारी यहाँ पे Tradingview के अंदर इंडिकेटर्स लगा सकते हैं हम सभी लोग। वैसे देखिए दोस्तों, जो हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं Tradingview के एप्लीकेशन को, ये फ्री वर्जन है।
यहाँ पे पेड वर्जन भी आता है। फ्री वर्जन के अंदर खासियत ये है कि यहाँ पे सिर्फ आप सभी लोग तीन यहाँ पे इंडिकेटर्स लगा सकते हैं, ठीक है। इंडिकेटर्स के लिए यहाँ पे जो है लिमिट है, सिर्फ तीन इंडिकेटर्स को ही आप लोग यूज़ कर सकते हो फ्री वर्जन वाले में। तो देखिए इंडिकेटर्स कहाँ से लगाते हैं, जो एफएक्स का ऑप्शन हमको दिख रहा है इसी पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे तमाम जितने भी यहाँ पे इंडिकेटर्स हैं वो सभी हमारे लिए यहाँ पे ओपन हो जाएंगे। सभी लोग देख सकते हैं टेक्निकल के अंदर इंडिकेटर वाला सेक्शन खुल गया हमारा। अभी आप लोगों ने नाम सुना होगा बॉलिंजर बैंड का, आरएसआई का, मूविंग एवरेज का, ये सारे इंडिकेटर्स होते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे एक इंडिकेटर्स आपको लगा के भी दिखा देते हैं बॉलिंजर बैंड को। बॉलिंजर बैंड यहाँ पे सर्च किया हमने, मिल गया हमारा नीचे की तरफ एंड इसको हमने क्लिक किया तो ये हमारा जो है लग चुका है। और आप देख सकते हैं हमारे चार्ट के ऊपर बॉलिंजर बैंड का जो इंडिकेटर है ये लग चुका है। बॉलिंजर बैंड के इंडिकेटर्स के बारे में अगर आपको नहीं पता है तो comment करिएगा, इसके ऊपर पर्टिकुलर वीडियो बना दूंगा। फिलहाल इतना समझ लीजिए कि बॉलिंजर बैंड एक यहाँ पे तीन लाइन वाला एक, एक तरह से बैंड होता है, जिसमें अगर हमारा चार्ट का जो हमारा चार्ट का कैंडल है अगर ऊपरी सिरे पे पहुंचता है हमारा तो हम समझते हैं कि वहाँ पे हमको सेल करना है। अगर वही हमारा बॉलिंजर बैंड के नीचे की तरफ कैंडल आता है तो हम समझते हैं यहाँ पे हमको बाई करना है। इसके ऊपर विस्तृत वीडियो बनाऊंगा, एक लॉन्ग वीडियो बनाऊंगा तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। इसके बाद अगर आपको कोई और यहाँ पे आप लोगों को इंडिकेटर लगाना है तो फिर से आप सभी लोग एफएक्स के अंदर जाएंगे एंड यहाँ पे आप लोग सर्च करके उसको लगा सकते हैं। मोस्टली लोग आरएसआई को लगाते हैं, तो चलिए हम भी यहाँ पे आपको आरएसआई लगा के दिखा देते हैं। आरएसआई हम यहाँ पे सर्च कर देंगे तो हमारा जो आरएसआई है वो यहाँ पे आ जाएगा। तो आरएसआई का पूरा फुल फॉर्म होता है रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स। इस पर हम क्लिक करेंगे तो हमारा ये भी जो है इंडिकेटर इस हमारे चार्ट के ऊपर लग जाएगा। तो नीचे देखिए हमारा आरएसआई भी यहाँ पे लग चुका है, ठीक है। तो इस तरह से हम अपना यहाँ पे चार्ट भी बना सकते, अपना यहाँ पे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस और यहाँ पे अपना अपना जो है किस तरफ हमारा डायरेक्शन है वो बना सकते हैं। हम लोग यहाँ पे इसी तरह से यहाँ पे इंडिकेटर्स लगा सकते हैं एंड बहुत सारे चीज़ें हम यहाँ पे Tradingview एप्लीकेशन के अंदर कर सकते हैं। मैं आप लोगों को एक बोनस पॉइंट बताना चाहता हूँ इस वीडियो के अंदर कि अगर आपके पास Angel one का डीमेट अकाउंट है तो यहाँ पे आप लोगों को बाय डिफ़ॉल्ट Tradingview का चार्ट मिल जाता है एप्लीकेशन के अंदर ही। क्योंकि देखिए मैंने यहाँ पे ओपन भी किया हुआ है Angel one के अंदर, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मैंने निफ्टी का ही चार्ट बनाया था। एंड तो देख लीजिए यहाँ पे Angel one के अंदर भी आप लोगों को Tradingview की पूरी फैसिलिटी मिल जाती है। आप लोग Angel one के एप्लीकेशन के अंदर ही Tradingview को यूज़ कर सकते हो। तो अगर आपके पास Angel one का अकाउंट है तब तो बहुत ही बढ़िया है, अगर नहीं है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप सभी लोग Angel one के अंदर अपना demat and trading account open कर सकते हो और वहां पे Tradingview को यूज़ कर सकते हो। इसके लिए आप लोगों को दूसरे एप्लीकेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये वीडियो हम यहीं पे ख़त्म करते हैं एंड वादा करते हैं आपसे आगे और नॉलेजफुल वीडियो हमारे चैनल पे आएंगे जिसमें हम आप लोगों को इंडिकेटर्स के बारे में बताएंगे। आप लोग प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।